आज देश भर में महाशिवरात्री का पर्वु मनाया जा रहा है वहीं वाराणसी में महाशिवरात्री की धूम मची हुई है शिव भक्तों में गजब का उत्सहा भी देखने को मिल रहा है बाबा की दर्वार में लंबी-लंबी कतारे देखने को मिल रही है वहीं हमारे सायोगी ने शिव भक्तों से खास बात चीत के अहली बार देखने को ऐसा अधूत नजारा दिधरा है कासी में कि यदि आधे रंते के लाइन लगाने के बाद भगवान का दर्सन हो जा रहा है जलका अर्पन हो जा रहा है और कासी का यह अधूत जो धाम बना हुआ है यह बाबा विस्तुनाज की बहुत बड़ी किपा है का जुमपर्त का महत्त है वो आधिद्रेविक आधि भहुतिक आपार्रहुतिक दिनक पतार से पुन को देने वाला है इसलिए किसी वीदेवाले में भगवान शीव का दर्सन करना सबके लिए आउशक है हमेज़ा हमेजशा के लिए मुझे लगता है हर आढमी के अंजर आस्था को लेकर यह और आज भाहा शिवरात्री का जो पर्व है वो आज के दिन यह मानता है बनारस में की बाबा और माता पार्वती का आज विवा हुआ था और आज के दिन जो बाबा और माता का योग होता है और आज के दिन की मानता है कि आज का बहुत जादा ही विशेश दिन होता है वो देखने का तो सब को ललग है तो भारत को ललग है और हम बहुत ही गरवानित हैं कि मोदी जीने इसको इस पांगर को बहुत ही सुचद्धी तरीके से जैसा होना चाहिए उससे भी बहुत बढ़िया बनाया आज महाशुरात्री का पर्व पूरे देश में बड़े हरसुलास के साथ मनाया जारा है बात करें शुकी नगरी काशी की तो काशी में महाशुरात्री का अनोखा ही नजारा होता है यहां राज से ही श्रद्धालू लाइन में लगे हुए है बादा के जला अभिशेग के कर उसमें इश्णान कर डुपई लगाकर बाबा पर जला अभिशेक कर सकते हैं कि आज के दिन ही महाश्यूरात्री के दिन ही बाबा शंकर अपना सन्यासी जीवन क्याक कर गिरहस्त जीवन में आये थे जो कि बनारस में बाबा की नगरी काशी में दो जाता है ज्ञाकी निकाला जाता है बाबाight में हर जारो ti you भाग लेते हैं और आप जैसा की बेख रहे हैं कि श्रत में जो है तूर दर आज से आए जे लंगी लान लगाए हैं बाबा विशुनात के दर्शन के लिए वरांसी से आती पांडे आर्नाइन